तो गाइज आज की वीडियो होने वाली है iQube S variant के ऊपर। iQube के तीन वेरिएंट आते हैं, एक iQube है, एक iQube S है और ST है। ST अभी लॉन्च हुआ नहीं है तो हम बात करेंगे मिड वेरिएंट S की। चारों तरफ से वॉक राउंड करेंगे, इसकी Subsidy कितनी है, इसकी Price कितनी हो जाएगी, कलर कौन कौन से दिए गए हैं, वारंटी के अंदर क्या क्या रहेगा, वो सारी बातें कवर करेंगे इस वीडियो में। तो भाई सबसे पहले बात कर लेते हैं इसकी कीज़ की। तो यहाँ पर आपको स्टाइलिश लुक के साथ में फ्लिप की मिलती है, जिसको आप कुछ इस तरीके से फोल्ड कर सकते हैं। फ्लिप की के अंदर ही आपको एक और फीचर मिल जाएगा जो रहेगा एलईडी टॉर्च का। यहाँ पर आप देखेंगे एक छोटी सी लाइट दी गई है जो नाइट यूटिलिटी के हिसाब से काफ़ी सही है। अब आ जाते हैं मेन स्विच की तरफ और देखते हैं हमें इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में क्या मिलता है। तो भाई यहाँ पर आपको बड़ी सी सेवन इंच की कलर डिस्प्ले मिल जाएगी जो टीएफटी स्क्रीन है। टच स्क्रीन का ऑप्शन आपको केवल एसटी के अंदर मिलेगा। यहाँ पर जो एस वेरिएंट है इसको कंट्रोल करने के लिए जॉयस्टिक मिल जाएगी जो फाइव डायरेक्शन के अंदर काम करती है। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के अंदर आप गाड़ी की स्पीड और ओडोमीटर रीडिंग के साथ साथ turn by turn navigation, incoming call alerts, side stand indication, साथ में बैटरी के परसेंटेज, डिस्टेंस टू एम्प्टी, साथ में म्यूजिक के कंट्रोल्स, ये सभी चीजें मिल जाएंगी। साथ ही एस वेरिएंट के अंदर आपको TPMS का फीचर्स भी देखने को मिल जाएगा। लेफ्ट साइड स्विचेस की बात करें तो हाई बीम लो बीम के लिए, साथ में टर्न इंडिकेटर और हॉर्न के लिए स्विच मिलेगा। वहीं पर राइट साइड के अंदर आ जाते हैं तो यहाँ पर हैजार्ड के लिए स्विच दिया गया है, पार्किंग के लिए, और साथ ही मोड चेंज करने के लिए भी स्विच मिल जाएगा। तो गाइस ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी और फिट एंड फिनिश की बात करें तो TVS iQube S के अंदर कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। मेन की स्विच की बात करें तो भाई कुछ ऐसा डिजाइन का दिया गया है और इसी के पास में एक हुक मिल जाएगा जिसके ऊपर आप एक आध किलो तक का वजन टांग सकते हैं। अगर इसके फुटबोर्ड की बात करें तो वो फ्लैट दिया गया है, आप इसके ऊपर बड़े आराम से पैर रख सकते हैं। कोई छोटा मोटा सामान भी हो तो वो भी रख सकते हैं। कई लोगों के कमेंट आते हैं एलपीजी सिलेंडर के रिगार्डिंग, तो भाई iQube के अंदर तो आपको इतना स्पेस नहीं रहेगा फुटबोर्ड के अंदर कि आप एक एलपीजी का सिलेंडर रख पाएँ। सीट के पास में भी आपको एक फोल्डेबल हुक मिल जाएगा, एक आध किलो तक का वजन आप यहाँ पर भी टांग सकते हैं। अगर इसकी सीट की बात करें तो भाई नॉर्मल जो आपको इलेक्ट्रिक स्कूटर के अंदर सीट मिलती है वो आपने देखा होगा, गौर करा होगा, साइज के अंदर छोटी होती है, बट यहाँ पर आपको as compare to petrol vehicle लगभग उतनी ही सीट मिल जाएगी। अब इसकी Range है इको मोड के अंदर 100 किलोमीटर और पावर मोड के अंदर 75 किलोमीटर। तो इतनी Range के अंदर तो आपको यहाँ पर कंफर्ट के अंदर कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। सीट के साइड पैनल पर iQube S की ब्रांडिंग अवेलेबल है। वहीं पर सीट के पीछे की तरफ देखेंगे तो यहाँ पर मेटल बॉडी के साथ में ग्रिप रेल है जिसके ऊपर आपको प्लास्टिक फिनिश भी देखने को मिल जाएगी। ओवरऑल बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो भाई यहाँ पर भी कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी आपको। सस्पेंशन की तरफ आ जाएं तो रियर साइड में ड्यूल कोइल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं जिसको आप इजीली यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। एडजस्टेबल शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं रियर साइड में।
अब आ जाते हैं पीछे की तरफ, तो भाई यहाँ पर भी आपको सारा सेटअप एलईडी के अंदर दिया गया है। जो इसकी टेल लैंप है वो भी एलईडी के अंदर है, जो टर्न इंडिकेटर है वो भी आपको एलईडी के अंदर मिलेंगे। पास में TVS की थ्री डी बेजिंग है, नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस दिया गया है और एक छोटा रिफ्लेक्टर भी मिल जाएगा। सीट को ओपन करने के लिए अलग से लॉक दिया गया है। एक बार ओपन करके दिखा देता हूँ कि अंडर सीट स्पेस कितना दिया गया है। तो भाई चाबी को मेन स्विच से निकाल लेते हैं और सीट के लिए जो अलग से लॉक दिया गया है जिसके अंदर लगाकर कुछ इस तरीके से आसानी से सीट को ओपन कर सकते हैं। अगर इसके अंडर सीट स्पेस की बात कर लें तो भाई यहाँ पर आपको 32 लीटर का स्पेस मिल जाएगा जो काफ़ी ज़्यादा है। तो गाइज यहाँ पर ओला स्कूटर और iQube S के अंडर सीट स्पेस को कंपेयर करें तो यहाँ पर आपको मुश्किल से 2-4 लीटर का ही डिफरेंस देखने को मिलेगा। यहाँ पर भी आपको फ्लैट सरफेस दिया गया है जिसकी वजह से काफ़ी सारा सामान आप यहाँ पर रख सकते हैं। यूएसबी पोर्ट भी आपको यहीं पे मिल जाएगा जिसका सीधा सीधा फायदा ये रहेगा कि कभी मोबाइल भी आप चार्ज करें तो सीट को लॉक कर सकते हैं ताकि चोरी वगैरह ना हो। स्विंग आर्म के कवर को देख लें तो अदर इलेक्ट्रिक स्कूटर के मुकाबले ये भी काफ़ी अच्छे दिए गए हैं। यहाँ पर टायर साइज को देखेंगे तो भाई रियर साइड में आपको 90 बाई 90 के टायर दिए गए हैं 12 इंच की व्हील रिम के साथ में ट्यूबलेस टायर मिल जाएंगे। वहीं पर इसकी मोटर की बात करें तो 4.4 किलोवाट की BLDC hub motor है जो रियर टायर व्हील अप के अंदर फिटेड है। 3 किलोवाट के पावर के साथ में 140 एनएम का पीक टॉर्क भी मिल जाएगा। मोटर के अंदर आपको IP67 मिलती है तो आपको पानी वगैरह की टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। साइड में आपको राउंड शेप के अंदर रिफ्लेक्टर मिल जाएंगे। वहीं पर इसके प्लेन राइडर फुटरेस्ट की बात करें तो इजी टू यूज है, रबर ग्रिप के साथ में आते हैं। यहाँ पर पास में देखेंगे तो आपको साइड स्टैंड मिल जाएगा, मेन स्टैंड मिलता है, बट उसके लिए आपको एसेसरीज के अंदर अलग से पैसा खर्च करना पड़ेगा। इसको चलाने के लिए आपको आरसी और डीएल दोनों की जरूरत पड़ेगी क्योंकि एक हाई स्पीड इलेक्ट्रिक स्कूटर है। ऊपर की तरफ देखेंगे तो एक आपको चाइल्ड लॉक भी मिल जाएगा ब्रेकिंग सिस्टम के लिए। टॉप स्पीड की बात कर लें तो यहाँ पर आपको 78 किलोमीटर पर आवर तक मिल जाएगी। वहीं पर वारंटी को कवर करें तो 3 साल और 50,000 किलोमीटर कवर रहेंगे इसकी बैटरी के लिए। दोनों में से जो भी पहले हो जाएगा इसकी बैटरी जो है वो आउट ऑफ वारंटी हो जाएगी। अगर बैटरी कैपेसिटी की बात करें तो एस वेरिएंट के अंदर आपको 3.4 किलोवाट की लिथियम आयन बैटरी मिलती है जो भी आपको IP67 के साथ में है, तो पानी की टेंशन आपको बैटरी के अंदर भी नहीं मिलेगी। बैटरी को 0 से 80% चार्ज करने के लिए लगभग आपको 4 से 4.5 घंटे का टाइम देना होगा। फ्रंट साइड में आपको बड़ा सा ब्लैक फिनिश के अंदर वाइजर मिल जाएगा जो iQube S और iQube ST के अंदर सेम दिया गया है। अगर यहाँ पर नीचे की तरफ आते हैं तो आपको LED DRL मिल जाएगा। DRL के अंदर भी जो टेक्सचर है वो पहले के मुकाबले डिफरेंट दिया गया है। DRL के नीचे की तरफ TVS की 3D बेजिंग मिल जाएगी। इसके जस्ट नीचे नंबर प्लेट लगाने के लिए स्पेस दिया गया है। iQube का लोगो मिल जाएगा और इसके जस्ट नीचे LED हेडलैम्प्स दिए गए हैं जो वन पीस के अंदर हैं। इसी के अंदर हमें हेडलैम्प देखने को मिलेगा और इसी के अंदर टर्न इंडिकेटर दिए गए हैं और सारा सेटअप LED के अंदर है जैसे आपको रियर साइड में दिया गया था। अब आ जाते हैं फ्रंट सस्पेंशन की तरफ, तो यहाँ पर आपको टेलीस्कोपिक शॉक एब्जॉर्बर दिए गए हैं। काफ़ी अच्छे डिजाइन के साथ में डायमंड कट एलॉय व्हील मिल जाएगी।
वहीं पर टायर साइज की बात करें तो फ्रंट और रियर साइड में सेम साइज रहेगी 90 बाई 90 के 12 इंच की व्हील रिम के साथ में। गाइस ब्रेकिंग के लिए रियर साइड में 130 mm के ड्रम ब्रेक दिए गए हैं। वहीं पर फ्रंट साइड में आपको 220 mm की डिस्क प्लेट मिल जाएगी। कलर ऑप्शन की बात करें तो iQube S variant के अंदर टोटल चार कलर देखने को मिल जाएंगे। वहीं पर इसकी ऑन रोड Price को भी देख लेते हैं तो Subsidy ऐड करने के बाद में यहाँ पर इसकी ऑन रोड Price होती है one lakh thirty eight thousand eight hundred eighty three rupees. अगर इस स्कूटर के वेट की बात करें तो वो रहेगा 118 किलोग्राम का। वहीं पर इसके डायमेंशंस के बारे में जानना चाहते हैं तो मैंने स्लाइड ऐड कर दी है, आप वीडियो पॉज करके देख सकते हैं। ये वीडियो शूट हो रहा है Maan-Pratap TVS के शोरूम पर जो Vaishali Nagar Jaipur में अवेलेबल है। तो अगर आप Jaipur या Jaipur के आसपास से हैं तो इनको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। कॉन्टैक्ट डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगी। तो गाइज ये था आज का वीडियो TVS iqube S variant के ऊपर। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। इसी तरह के वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मिलता हूँ आपसे एक नई वीडियो के अंदर। Take care and thanks for watching.